Dr. Babasaheb Aambedkar Open University Namaskar Vidyarthi Mitro Dr. Babasaheb Aambedkar Open University ना चैतन्य स्टुडियो माथी हूं दिगिश्वयास School of Humanities and Social Sciences अंतरगत Performing Arts विभाग तरफ्ति आप स्वावनू हार्दिक स्वागत करूछु इद्यार्धि मित्रो Performing Arts विभाग ना Certificate in Theater Arts अभ्यास क्रम आजे आपने नाटक अने कविता तेमज नाटक अने नवल कथा M. अन्यस सहित्य स्वरूपोनी नाटक साथे ना संबंद विशे तरचा करीशु Paper 1 प्रक्रण 1 जेनों विभाग अ आपने जूए नाटक अने कविता आविभाग नों हेतू छे नाटक अ विशिष्ट सहित्य प्रकार छे कविता साथे तेनी भिन्यता छता केटलीक सामान्य समान्ता छे द्यार्थी मित्रो एकम ना अंते ते आपनने स्पष्ट थशे हवे आपने आविभाग नी प्रस्तावना जूए नाटक विशे नी जन मानसमा जे मान्यता रहिली छे अने कविता विशे नों जे ख्याल छे ते आपने उदारन साथे पन जोईशु हवे आपने मुख्य विशे नाटक अने कविता तेना विशे चर्चा करिये इद्यार्थी मित्रो नाटक श्राविय साथे द्रश्य कडा पन छे कविता मुख्यत्वे श्राविय एटले के संभड़वानी कडा छे नाटक भजवाई छे एटले ते द्रश्य जोवानी कड़ा पण छे, आम नाटक श्राविय उप्रांत द्रश्य कड़ा होवा थी, तेनु तंत्र प्रस्तुतीनी रीत कविता करता जुदी छे विद्वानोंना मत प्रमाणे आपने नाटक ने व्याख्या जुए, दुनियाना सूख अने दूख जोवानु रूडु दरपण, जगतना मानवियोंनी विविद अवस्था भावनु अनु किरतन, तेमाज, मानविनी क्रियानु अनु करण विद्वार्थी मित्रो, प्रक्रणना अन्ते आपने शब्दावलीमा आजे शब्दों छे तेना विशेपाण अर्थ समझेशु मानवोना परस्पर संबंधो, संगर्षो, अने व्यक्तिगत मनोभावो, मंच पर नट रजू करे छे ते पात्र बने शे, रमण नामनो एक नट छे, जे रामनो रूप धारण करे छे नाट्य प्रयोग मा पोताना उपर रामना चरित्र ने आरोपीत करे छे हने वड़ी कहे पन छे के हुँ राम छू, ते थीज संस्क्रूत मा नाटक विशाळ अर्थमा रूप कह कह वायू छे नट मा चरित्र नू आरोपन करवा थी, ते रूपक एवी व्याख्या छे ते समय प्रेक्षको सामे जीवन्त बने शे, जाने के आज क्षणनी घटना लाइव, एटले नाटक दर्शको पर अन्यसाहित्य प्रकार करता वदू द्रड अने घेरी छाप पाड़े शे इद्यार्थिमित्रो, तमारा निरिक्षणने आधारे किटलाक आप उत्तर आपशो, स्वाध्यान तमे जोएल नाटक, तमे साम्भळेल के शिक्षके पठन करेल कविता करता केवी रिते जुदा पड़े शे आप राष्णनों उत्तर, सामन्य शब्दों मा आप विचार्षो तो खुबज मजा हो शे विजो, नाटक ने रजुवात माटे कई-कई सामन्य जरूर्यात होए रंगमंच ना आतंत्र ने तमारा शब्दों मा समझावो प्रश्णत्राण, तमारा गमता कोई गीत के कवितानू नाटक करवू होए तो केवा-केवा फेरफार करवा पड़े विद्यार्थी मित्रो, प्रक्रणना अंत्मा आपने कवितानू पठन बन करीशू कि जैना ध्वारा तमे एक नाटक के एनू द्रश्य लक्षो, यो प्रयत्न करशो तो आ प्रश्णनों उत्तर पन आप विचारो, येनू वर्णन करो, तमारा शब्दो मा आपो स्वध्यान करो एवी आशा, हवे आपने फरी पाचा मुख्य विशे तरफ आविए नाटक नी उत्पत्ती विशे विविद मत छे एक मत प्रमाने कोई आदी मानव गणा हजार वर्ष पुर्वे नो वनवासी भयंकर जंगलमा बाहदूरी पुर्वक हिंसक पशुनो शिकार करी आवियो ते पाचो आवियो त्यारे तेना सगा परीचीतोय आवु अद्भूत पराक्रम ते केविरिते करियो ते पुछियो अने ते वनमानवे हाव भाव शरीर चेश्टा हलन चलन अवाजनी विभीत्ता साथे ते घटनानू तेमनी सामे अनुकरण एटले के पुनह प्रस्तुती करी बतावी मित्रो जगतना इतिहासमा आने प्रथम नाटक गणी शकाए नाट्यकडा विशेना महान ग्रंत भरत नाट्य सास्त्रे नाटकनी उत्पत्तिनी कथा वर्णवी छे संक्षेप मा जोईये तो त्रेता युगमा प्रजा भहु दुखी थे गई हती सव दुख्नो उपाय शोध्वा इंद्र पासे गया इंद्रे भ्रह्मा जीने नाट्य वेद तयार करवानू कईयौ भ्रह्मा जी चार वेदो माथी विविद तत्वोल आई नाट्य वेद रच्यो अने भरत्मुनी ने स्वांपयो भरत्मुनिये पोताना पुत्रों ने नाट्य वेदनु ग्ण्यानापी नाट्य प्रयोग तैयार करावियो इंद्र ध्वज उत्सवमा ते नाटकनी भजवनी थै ते नाटक रुपकनु विशय हतो दानवो पर देवोय प्राप्त करेलो विजय आमा दानवोने खराब चितर्वामा आवेला इटले चालू प्रस्तुतिये दानवोय विज्ण उपा करिया त्यारे ब्रह्मा जीये तेमने समझावया नाटक मा दानवो के देवोना चरित्र नूज अनुभवन कल्पना ध्वारा अनुकरन नथी नाटक मा तो त्रणे लोक, प्रुथ्वी, आकाश, अने पाताडना बधाज भावोनू मूर्स, सेंटिमेंट्स नू अनुकिर्तन छे वडिक जुक के नाटक विविद भावोती समन्वित, एटले के समन्वय करायलू विविद अवस्थाती, स्तिती, परिश्थिती थी युक्त लोकोना व्यवारनू अनुकरन करनारू छे अने अन्ते कहे छे के आमा संसार ना बधा भावोनू अनुकरन थाई छे एटले तमारे दानवोय कुरोध न करवो जुए नाटके शास्त्रमा इंद्र देवेज विननती करता कहीू छे अमे एवु क्रिड नियक इच्छिये छे के जे द्रश्य अने श्राव्य पन होए अरमकडू क्रिड नियक छे जे द्रश्य साथे श्राव्य एटले के विज्योल साथे ओडियो युक्त पन छे मित्रो अंग्रेजी मा नाटक ने प्ले कहे छे आपने तेनो धिये नाटक माटे नो अंग्रेजी शब्द छे प्ले नाटक रजू करवा माटे प्लेयर्स जुईये अर्थात एक्टर्स जुईये प्ले ना नियम पण होए अने रमभा माटेनू निश्चित स्थान इटले के प्लेग्राउंड पण होए विगेरे विध्यार्थी मित्रों आ बधी बाबतों विशे विस्त्रूत चर्चा आपने आगल करीशू अत्यारे नाठकने पंचम वेद कहवामा आवे छे कारण के चारे वेद माथी एमा जेते वेदनी विशेष्ता लेवामा आवी छे जो येतो रुगवेद माथी पाठ्य कहता वस्तू सामवेद माथी गीत यजूरवेद माथी अभिनए अने अन्तमा अथर्ववेद माथी रस एटले नाठ्य शास्त्र प्रमाने कथा वस्तू गीत अभिनए अने रस नाठकना महत्वना आंग छे एमा अभिनए नाठकने सहित्यना अन्य प्रकारों थी जुदू पाड़े छे द्यार्थी मित्रो तमे जे शिख्या तेने आधारे तमारी प्रगती चकासो नठ्य शास्त्रमा वर्नीत नाठकनी उत्पत्तिनी कथा कई महत्वनी बाबतों सुचुवे छे आपने जे कथा विशे चर्जा करी येना पर्थिया प्रश्णन उत्तर तमारे सोधवनों छे प्रश्ण बे, नाटक नी उत्पत्ती नी अन्य कथावर्ण वो, अने तेमाथी मलती अगत्यनी महाईती जणावो प्रश्ण त्रण, नाटक ने पंचम वेद केम केवाम आवेज छे विद्यार्थी मित्रो, आजे प्रश्णो तमने कया, ए सव ना उत्तर जवाब, आपने आ प्रक्रण विशेज आपने चर्चा करी, एमाथी ज मलशे तो तमे शोच्षो, स्वाध्यान करशो, एवी आशा, हवे आगड, अभिनए विशेनी विश्त्रूत महीती, तेने सनलग्न प्रक्रण मा आपने मेड़ विश्व कवितानू सर्जन बधेज, विश्वना सहित्यमा प्रथन थयुश, आपने तो कवितानू छेडो नाटक, एम कही नाटकने विशेश गणिये छिये शुरोता, दर्शकने स्पष्ट नजरे चड़े, तेवी बाबतो हवे आपने जोईए 1. कविता अने नाटक, बन्नेनू माध्यम बाशार छे, लए, विराम, पदावलीनो, खयाल, बन्ने प्रकारमा राखवामा आवे छे 2. लागणी सभर संभादो कविता जेवा लागता होई छे 3. कविता मा कवी सर्जक, जाते आवी रजुवात करी शके छे 4. जयारे नाटक मा लेखक, सर्जके पात्र बनीने आवबू पड़े छे 5. कविता जयारे मुशायरा के कवी संभेलन मा वानी कउशल्य पुर्वक रजु थाए 5. त्यारे वधारे श्रवणिया साथे प्रिक्षणिया पन बने छे 6. छता तेने नाटक न गणाए 6. सामान्यारीते कविता आत्मलक्षी अने अंतरं इटले के इंट्रोवर्ट कला छे 6. जयारे नाटक परलक्षी अने बहीरं इटले के एक्स्ट्रोवर्ट कला गणाई छे 7. संस्कृत नाटको मा वर्णन करवा के मनोभाव व्यक्त करवा सुन्दर श्लोको नो उप्योग थायो छे 8. पन ते नाटक ना भाग तरीकेज 9. खंड काव्य महा काव्यनी कविता नाटक मा आवता श्लोको थी जुदी पड़े छे 9. विद्ध्यार्थिमित्रो कवी नहना लालनी डोलन शैली के अपध्य गध्यनो शहिंशा अकबर्षा नाटक मा उप्योग कर्यो छे 9. शेक्स्पियरे पन ब्लेंक वर्षनो पोताना नाटको मा सुन्दर प्रयोक कर्यो छे आवा उद्धारणो मा कवीता नाटक ने उपकारक बनी छे आधुनिक नाटको मा अने ऐतिहासिक नाटको मा पूर्ण छंद बद्ध नहीं एवा अच्छांदस नो उप्योग नाटक ने अनुकुड बने छे पद्ध्यमा पन नाटको लखाया छे नाटक सहित्यनों प्रकार छे एटले तेमा सहित्यना केटलाक लक्षणोंनों समावेश थाये छे ते स्वभाविक्षे मित्रो नाटक अने कविताने जुदा पाडता केटलाक लक्षणों आपने जुईए नाटक द्रश्यमा के अंकमा विभाजित होई शे कविताना स्वरूप एवा महाकावया खंडकावया सर्गमा विभाजित होई शे आख्यानमा कडव होई सोनेट गीत उर्मी कावया विशे तमे जानता जशो नाटक नी किटलीक व्याख्याओ चकाशिया नाटक बहुदा बिन्न बिन्न रुची नी अनेक व्यक्तियोनु मनोरंजन करनार होई छे त्रणे लोक आकाश, पाताल अने प्रुथ्वी ना अर्थात समग्रना भाव लागणी सेंटिमेंट नुँ अनुकिर्तन नाटक छे रुपकम तत समारोपार इटले के नट उपर जे ते पात्रनु आरोपण करवाने लिधे ते रुपक कहवाई छे द्यार्थिमित्रो संस्कृत सहीत्यमा गुजरातीमा जेने नाटक कहिए छे तेवा व्यापक अर्थमा रुपक शब्द वपराई छे नाटक ते रुपक नो एक प्रकार छे ते विशे वधू उच्च अभ्यासमा आपने जानी छे अगर दुखार्त, शोकार्त, श्रमार्त अने तपस्वियोंने माटे अनाटक विश्रांती कारक बन छे एटले के आराम सुख आपनार थाशे ड्रामा ड्रामा इज एन इमिटेशन ओफ एक्षन पस्चिम्मा नाटक ने क्रियानू अनुकरण कईवू छे विध्यार्थी मित्रों अहीं फरी तमारा अभ्यासने आधारे नाटक अने कविता केवी रिते जुदा पड़ेशे ते समझाओ आपेल पंक्तीने तेना योग्य अनुवाद साथे जोडो तमने आप्पामा आवेल अभ्यासक्रमना पुस्तक मा आ विशे प्रश्णों आपेला हाश्चे तेने जोडका बनावीने आप लक्षो एक बाजुचे संस्कृत पंक्ती अने वीजी बाजु गुजराती अनुवाद रुपकम तत्समारोपात वीजु नाट्यम भिन्न रुचेर जनस्य बहुदा पेकम समाराधनम त्रिजु त्रैलोक्य स्यापी सर्वस्य नाट्यम भावानू किर्थनम चौथू विश्रांती जननम लोके नाट्यमेतत भविश्य दी विद्यार्थी मित्रों आ संस्क्रूत पंक्तियो छे तेने हवे गुजराती मा जेनो जे अर्थ छे भवानू आजचे तेनी साथे तमारे जोडवानू छे आपड़े गुजराती अनू आजजु ये एक, नाटक बहुदा भिन्न भिन्न रुचीना अनेक व्यक्तियोनू मनोरंजन करनार होई छे बे, त्रणये लोकना भावनू अनुकिर्थन नाटक छे त्राण, नाट उपर जे ते पात्रनू आरोपन थवानेलिधे ते रूपक कहवाई छे चार, लोकमा आ नाटक विश्रांती जनक बन्षे तो विद्यार्थी मित्रो, आपने संस्कृत पंग्तियो अने आ गुजराती अनुवाज जोया तेने तमे आ प्रकरणनी आपनी चर्चा अने तमारा अनुभव थी तमे जोडका बनावशो आपने आगण जुए शब्दा वली मा पहलू छे रूपक, रूपक अलंकार पन छे ज्यां उपमे एकले के जेनी साथे सर्खामनी करवानी छे ते अने उपमाल जेनी सर्खामनी करवानी छे थे बन्ने एकज अभिन्न अंगणाए उदार्ण तरीके मुख चंद्र ते प्रमाणे नट एक्टर नेज पात्र समझी लेवामा आवे छे संस्कुरुत सहित्यमा नाटक ना व्यापक अर्थमा रूपक कहवाई छे बे पाठ्य रुगवेद माँ विवीद विशयोनी कतावो छे वडि तेमा पात्रों वच्चे ना संभादो पन छे आ रुगवेद माथी वस्तु पाठ्यनों समावेश नाटक माँ करवामावेश छे त्रीजो शब्द जोईए अभिनए यजुर वेद ना मंत्रों नू पठन हाथनी मुद्राव साथे थाएश यग्णना विराम समय यग्ण करता हाव भाव साथे तेमा आउती कथा वर्णावता रजु करता यजुर वेद मानी आ विशेश तावनों नाट्टे वेद माँ अभिने तरीके समावेश थरों विद्यार्थी मित्रों अभिने ना चार प्रकार 1. आंगीक 2. वाचीक 3. आहरिय अने 4. सात्वीक ए विशे तमें विश्तरूत अभिनेना प्रक्रणमा जान शो 4. शब्द छे रस रूपक अर्थात नाटकनों मुख्य हेतु रस निश्पत्ती गणवामा आवेश रस नव छे 5. शुरूंगार, वीर, करूण, हास्य, रौद्र, भयानक, विवच्च, अद्बूत, अने शान्तने नवमो रस कायों छे 5. जेम भोजन मा विविद 6 रस छे, खाटो, तूरो, तीखो, मीठो, कडवो, खारो, तेम साहित्यमा नाटक मा नव रस छे हवे आपने पाच मो शब्द जोईए, अपध्य गध्य, अपध्य, पध्य नहीं तेवू, अने अगध्य, गध्य नहीं तेवू विद्यार्थीमित्रो, जेनी शैली मा पूर्ण पद्यना, कवितानी भाषाशैलीना लक्षनों नहोय वडी तेमा पूर्ण गध्यना नव लीका नवल कथामा वप्राती बाषाशैलीना लक्षनों नहोय ते विशिष्ट शैली नो उपियोग नाटक मा थयोज़ छे विध्यार्थी मित्रो आहाता थोड़ाक शब्दो जे आ प्रक्रण मा आपने चर्चा करी तेन आर्थ आपने जोया हवे तमारा भ्यास ने आधारे तमे समझाओ स्वध्यायन किट्लाक शब्दो जे विश्रांती जनन भावानू किर्तन इमिटेशन अफ एक्षन अने संस्कृत सहित्यमा रूपक तो विद्यार्थिमित्रो आ चार शब्दो शे जेनो अर्थपाण आ प्रक्रण मा तमने क्याक मली जशे तो आप शोच शो आ एकम्मा करेल अध्ययनने आधारे तमे भणेला कि जोएला एकांकीना भेदक तत्वो नोधो जे तेने बिजा सहित्य प्रकार्थी जुदू पाड़े जे प्रश्ण बे नाटक अने कवीताना भेद कोष्टक बनावी साम सामे लखो प्रश्ण त्रों आंधळी मानो पत्र काव्यना अधारे कोईपण एक द्रश्य नाटक नू लखवानो प्रयत्न करो अने प्रश्ण चार कलापी ना ग्राम्य माताने आधारे एक द्रश्य लखवानो प्रयत्न करो विद्ध्यार्थी मित्रों आपने उद्धाहरन तो जोईशू अने तम्हे प्रश्यत्न करशो तो वधू मजा आवशे विद्ध्यार्थी मित्रों हवे कविता अने नाटक ना केटलाक उद्धाहरनों जोईए आंधड़ी मानों कागड जोईना सर्जक्छे इंदुलाल इंदुलाल गांधी आंधड़ी मानों कागड नमस्कार अहीं आपने आ प्रक्रणने पूरू करिये छे आ प्रक्रणमा बाकी रेती चर्चा आपने आगणना अंकमा आगणना लेक्चर मा जोईशु त्यां सुधी तमेशो विद्ध्यार्थियोंने आपेल स्वाध्याय करवानों प्रयत्न करशो नमस्कार स्वाध्या यह पर्या मंता पहाँ